नमस्कार दोस्तों, मैं bhupendra mishra स्वागत करता हूं आप सभी के अपने YouTube channel bhupendra mishra में। दोस्तों, अभी हम लोग भारत छत्तीसगढ़ के राजवंश के बारे में पढ़ रहे हैं। इसके पहले video में मैंने छत्तीसगढ़ के राजर्षि तुल्यकुल्य वंश और नल वंश के बारे में बताया है पूरे डिटेल में। इस video में हम लोग हम लोग शरभपुरी राजवंश के बारे में पढ़ेंगे और पांडु वंश के बारे में पढ़ेंगे। दोस्तों, अगर आप लोग को video पसंद आए, मैं गारंटी दे रहा हूँ आप लोग को video पसंद आएगा, क्योंकि इसमें बहुत अच्छे अच्छे नॉलेज हैं पीएससी में, क्योंकि बहुत सारे पुस्तकों से मैंने इसको खंगाल के बनाया हुआ है। अगर video पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और video को अंत तक जरूर। दोस्तों, जो शरभपुरी राजवंश है वो तीसरी से छठवीं शताब्दी में हमारे छत्तीसगढ़ में क्या कर रहे थे, राज कर रहे थे। इन्होंने क्या किया, शरभपुरी वंश वालों ने वैष्णव धर्म को मानते थे। किसको मानते थे शरभपुरी वाले? वैष्णव धर्म को मानते थे और अपने आप को परम भागवत कहते थे। क्या कहते थे? परम भागवत कहते थे। इनकी जो राजमुद्रा थी वो थी गजलक्ष्मी। क्या है इनकी राजमुद्रा? गजलक्ष्मी है। जैसे शरभपुरी राजवंश है तो इसके संस्थापक कौन थे? तो शरभपुर, शरभ राजा ही इनके संस्थापक थे और इन्हीं के नाम पर इन्होंने अपना राजधानी भी शरभपुर रखा था। ये सारंगढ़ और संबलपुर का क्षेत्र में आता है। कुछ इतिहासकार मानते हैं कि नहीं, शरभपुर को इन्होंने राजधानी नहीं, इन्होंने राजधानी सिरपुर माना था, लेकिन कायदे से वो शरभपुर ही है। शरभपुरी राजवंश वालों के चार राजधानियाँ और हुआ करती थी। एक मल्हार है, एक रायगढ़ है, अगला है सारंगढ़ और एक है संबलपुर। क्या है, इन्होंने चार उपराजधानियाँ भी रखी थी ताकि कोई भी अगर आक्रमण आक्रमण हो तो हम लोग राजधानी को अपना तुरंत चेंज करें और अपने आप को बचा सके। इसलिए मतलब युद्ध से बचने के लिए उन्होंने चार उपराजधानी अपनी और रखी थी। बात करें अगर शरभपुर वालों के प्रमाण कहाँ कहाँ से मिलता है तो एक शरभपुर अभिलेख से मिलता है, एरंगा अभिलेख से मिलता है, ठकुरिया सारंगढ़ से भी हमको इनके बारे में जानकारी मिलती है। ये जो एरण अभिलेख है दोस्तों, इसमें भानुगुप्त ने 510 ईस्वी में एरण अभिलेख जारी किया था। मतलब ये एरण अभिलेख किसने जारी किया है? तो भानुगुप्त ने जारी किया है। और ये पहला ऐसा साक्ष्य है जिसमें हम लोग को पता चलता है कि सती प्रथा के बारे में, मतलब सती प्रथा के बारे में प्रथम प्रमाण किस अभिलेख से मिलते हैं, तो वो एरण अभिलेख से मिलते हैं। इस चीज़ को अपने को याद रखना है। बात करें इस राजवंश के सिक्कों के बारे में तो मल्हार से मिले हुए हैं और सारंगढ़ से। शरभपुरी वंश के सिक्के कहाँ कहाँ से मिले हैं? मल्हार से और सारंगढ़ से। इसी वंश की दो रानियों, देवरानी जेठानी थी वो रिश्ते में, इन्होंने क्या किया, चौथी से पाँचवीं शताब्दी में एक मंदिर बनवाया था तालागांव में। मतलब देवरानी जेठानी मंदिर को किस वंश के रानियों ने बनाया था? तो शरभपुरी राजवंश की रानियों ने बनाया हुआ है।
बात करें दोस्तों अगर हम लोग इस वंश के प्रमुख शासकों का, तो सबसे पहले सरबराज हैं। इन्होंने क्या किया था, ये सरब वंश के संस्थापक भी हैं। इन्हीं के नाम पर इन्होंने अपने नाम पर ही क्या किया है, इस वंश का नाम रखा था। और इसका प्रमाण हम लोग को मिलता है किससे, तो सरबपुर अभिलेख से इसका प्रमाण मिलता है। इसके बाद राजा हुए थे नरेंद्र। ये क्या थे, सरबराज के पुत्र थे। इन्होंने सरबपुर में तीन ताम्रपत्र जारी किए थे। इन्होंने क्या तीन ताम्रपत्र जारी किया है, उन्हीं से हमको पता चलता है कि इनके पुत्र थे सरबराज के, और इनके बारे में ज़्यादा जानकारी हमको नहीं मिलती है। अगले जो शासक के बारे में जानकारी मिलती है वो है प्रसन्न मात्र। ये थे शक्तिशाली साम्राज्य विस्तारक थे। और ये नीडिला नदी, तो लीलागर नदी का प्राचीन नाम क्या है, नीडिला नदी है, ये भी याद रखना है। नीडिला नदी के किनारे प्रसन्नपुर मतलब मल्हार शहर बसाया था। तो मल्हार या प्रसन्नपुर शहर किसने बचाया था, बसाया था, तो प्रसन्न मात्र ने बसाया था। देखिए नाम से क्या है इनका, प्रसन्न मात्र। सिर्फ और सिर्फ लोगों को खुश करने के लिए, याद रखने के लिए है। लोगों को सिर्फ और सिर्फ खुश करने के लिए इन्होंने क्या किया, सोने के पालिश चढ़े चांदी के सिक्के जारी किए थे। तो किस शासक ने सोने के पालिश चढ़े चांदी के सिक्के जारी किए थे, तो प्रसन्न मात्र। नाम पे ही है ना, प्रसन्न मात्र। लोगों को सिर्फ खुश करने के लिए क्या कर दिया इन्होंने, सोने के पालिश चढ़े चांदी के सिक्के जारी कर दिए थे। ये सिर्फ याद रखने के लिए था। इस सिक्कों पर चक्र, शंख, कमल, गरुड़ की आकृति बनी रहती थी। ये याद रखना है ना किस किस का बना रहता है, क्योंकि अपना पीएससी पूछ सकता है किसका किसका बना है। शंख, चक्र, कमल, गरुड़, ये सब का उस सिक्कों पर क्या है, चित्र बना हुआ है। बात करें तो प्रसन्न मात्र के दो पुत्र हुए थे, एक थे मन मात्र और दूसरा है प्रवरराज प्रथम। ये जो मन मात्र थे इसको दुर्ग राज की उपाधि धारण की थी। मन मात्र ने किसकी उपाधि धारण की थी, दुर्ग राज की उपाधि धारण की थी। और मन मात्र ने क्या किया था, चित्रांगदपुर को जीता था। मन मात्र ने क्या किया है, चित्रांगदपुर को जीता है। बाद में मन मात्र मर गए, तो उसके बाद फिर प्रवरराज प्रथम, प्रसन्न मात्र के ही बेटे प्रवरराज प्रथम क्या बने, तो मन मात्र के बाद इन्होंने शासन संभाला और चित्रांगदपुर का नाम बदल करके श्रीपुर रखा। तो किस सरबपुर सरबवंशी ने चित्रांगदपुर का नाम बदल करके उसका नाम श्रीपुर रखा था, तो क्या हो जाएगा वो, प्रवरराज प्रथम ने। और किसने पहली बार राजधानी परिवर्तन की, तो वो किसने किया था, प्रवरराज प्रथम ने ही। और क्या किया, इसको अपनी राजधानी बना लिया। ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ये अपने को याद रखना है। देखिए फिर जो मनमात्र थे, मनमात्र के भी दो पुत्र हुए, एक था सुदेवराज और दूसरा था प्रवरराज द्वितीय। क्या है, प्रवरराज एक के बाद फिर शासन किसने संभाला, तो ये सुदेवराज ने ही संभाला था। छह ताम्रपत्र अभिलेख ठाकुरडिया सारंगढ़ से प्राप्त हुए हैं।
इसका जो मेन सेनापति था ये इंद्रबल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंद्रबल का नाम। क्या किया, सेनापति इंद्रदेव था, इंद्रबल था सुदेवराज का। इसका वर्णन मिलता है हम लोग को कैवाताल अभिलेख महासमुंद के। महासमुंद के कैवाताल अभिलेख से पता चलता है कि सुदेवराज का जो सेनापति था वो कौन था, इंद्रबल था। सर्वाधिक साम्राज्य विस्तारक था सुदेवराज भी और उसका जो सेनापति इंद्रबल वो भी, दोनों। इंद्रबल ने अनेक क्षेत्रों को जीता था और सुदेवराज के दरबार में विदुषी महिलाएं थी। एक था नीलांजना और एक थी दैत्री। सुदेवराज के दरबार में विदुषी महिलाओं का नाम क्या क्या है, तो नीला नीलांजना और दैत्री। बात करें प्रवरराज द्वितीय का, तो क्या हुआ, जैसे सु, सुदेवराज मरा तो उसके बाद क्या हुआ, प्रवरराज द्वितीय इसने शासन संभाला। लेकिन ये क्या था, एक अयोग्य शासक था। तो इंद्रबल ने क्या किया, उसको मार दिया और क्या कर दिया, खुद एक नए वंश का स्थापना कर दिया। इंद्रबल ने क्या किया, इस वंश को समाप्त कर स्वयं एक नया राजवंश की स्थापना कर दिया था। ये प्रवरराज जो अयोग्य शासक था इसको उसने क्या कर दिया, मार दिया था। देखिए दोस्तों, इंद्रबल ने क्या किया है, अंतिम जो शासक थे प्रवरराज द्वितीय उसको मार दिया और अपना एक नया, अपना खुद का राजवंश शुरू कर दिया, पांडु राजवंश। और ये चला था पाँचवीं से आठवीं शताब्दी तक। इसके जो संस्थापक थे वो संस्थापक कायदे से तो ये इंद्रबल ही था। इंद्रबल ने उसको मारा, लेकिन अपने पिता को क्या कर दिया, गद्दी पर बैठा दिया। इसका वर्णन हम लोग को कालिंजर शिलालेख से मिलता है। तो संस्थापक बोल सकते हैं कि उदयन है, लेकिन वास्तविक संस्थापक कौन था, तो इंद्रबल था। और इसने अपनी राजधानी, जैसा कि उन्हों उनकी राजधानी चल रही आ रही थी, क्या थी उनकी राजधानी, सिरपुर। तो इसने भी इनकी इसकी भी राजधानी क्या थी, सिरपुर ही थी। और इसका प्रमाण हमको मिलता है कालिंजर अभिलेख से और सिरपुर के ताम्रपत्र से इसके बारे में हमको जानकारी मिलती है। क्या हुआ था, इस वंश का बहुत ही जल्दी विभाजन हो गया। क्या हुआ, इस वंश का विभाजन हो गया। शरभपुरी वंश को समाप्त कर सेनापति इंद्रबल ने पांडु वंश की नींव रखी थी। क्लियर है, पांडु वंश का क्या रखा है उसने, नींव रखा हुआ है। और अपने पिता उदयन को क्या किया, सम्मान स्वरूप शासक घोषित किया, जो पांडु वंश का विभाजन का कारण बना। उदयन जो था वो बूढ़ा हो चुका था। राज्य के आधी जनता ने उदयन को शासक मानने से इनकार कर दिया और एक नए राजवंश की स्थापना की जो मैकल का सोमवंश कहलाया। मतलब क्या है, जो मैकल के सोमवंश है, कवर्धा साइड का एरिया वाला, तो वो क्या है, वो यही पांडु वंश के ही भाग है, इसको याद रखना है। तो मैकल का सोमवंश कहलाया, जिसकी स्थापना किसने किया था, शिवगुप्त ने किया था। इसके बारे में हम लोग डिटेल में आगे देखेंगे। अभी देखते हैं हम लोग पांडु वंश के बारे में। बात करें पांडु वंश के प्रमुख शासकों का, तो जो उदयन था उसका क्या था, संस्थापक था, इंद्रबल का पिता था, एक बुजुर्ग शासक था। और इसके बारे में हमको कालिंजर शिलालेख में उदयन को आदि पुरुष भी कहा गया है। तो किस पांडुवंशी शासक को आदि पुरुष कहा गया है, तो वो क्या हो जाएगा, उदयन हो जाएगा, इसको याद रखना है।
देखिए पांडुवंश को हम लोग एक ग्राफ के माध्यम से समझते हैं। जैसे उदयन है, उदयन का बेटा कौन हुआ, पुत्र कौन हुआ, इंद्रबल। इंद्रबल के चार बेटे हुए थे, नंददेव प्रथम, सूरबल, ईशान देव और भवदेव। ये क्या हुए, इंद्रबल के चार बेटे हुए, जिसमें से इंद्रबल के बाद नंददेव प्रथम उसका शासक बना। नंददेव के बाद फिर तिवरदेव बना, या नंददेव के भी दो बेटे हुए, तिवरदेव और चंद्रगुप्त। तो ये जो तिवरदेव था ये बना, उसके बाद फिर क्या बना, देखिए इसका बेटा क्या हुआ, नंददेव द्वितीय हुआ। और इस नंददेव द्वितीय ने क्या किया था, कौशल मंडलाधिपति की उपाधि धारण की थी। तो किस पांडुवंशी शासक ने कौशल मंडलाधिपति की शासन उपाधि धारण की थी, तो नंददेव द्वितीय है। उसके बाद क्या हुआ, फिर चंद्रगुप्त बना राजा। चंद्रगुप्त के बाद फिर हर्षगुप्त बना उसका बेटा। हर्षगुप्त की शादी रानी वसाटा से हुई। इन दोनों से एक पुत्र उत्पन्न हुआ, महाशिवगुप्त बाल्यार्जुन। और बाल्यार्जुन को क्या कहते हैं, छत्तीसगढ़ का स्वर्णकाल कहते हैं। इसके बाद क्या हुआ, ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है। चलिए इसको आगे हम लोग पूरा डिटेल में देखते हैं। देखिए उदयन के बाद क्या हुआ, इंद्रबल राजा बना। और ये क्या था, ये वास्तविक संस्थापक था पांडुवंश का, पराक्रमी था और साम्राज्य विस्तारक था। साम्राज्य का कुछ क्षेत्र सोमवंश को भी दे देता था। जैसे क्या है, सोमवंश जो मैकल वाले जो हैं सोमवंश, वो इसी पांडुवंश के ही हिस्से हैं ना। तो इंद्रबल क्या करेगा, जीतेगा और कुछ क्षेत्र क्या करता है, सोमवंश वाले को दे देता है। और इसी इंद्रबल के डर के कारण कोई भी और राजा सोमवंश पर आक्रमण भी नहीं करता था। पांडुवंश का सुराज काल कहलाता है। सुराज काल, इंद्रबल का जो शासन काल था उसको पांडुवंश का सुराज काल कहा जाता है। इस चीज़ को अपने को याद रखना है। इंद्रबल के बाद फिर नंददेव प्रथम, उसका पुत्र था, वो शासक बना। ये एक अयोग्य शासक था और इसके समय को पांडुवंश का अपकर्ष काल कहा जाता है। तो किस राजा के शासनकाल को पांडुवंश का अपकर्ष काल कहा जाता है, तो उत्तर आ जाएगा नंददेव प्रथम के काल को। इसके दो बेटे हुए थे, एक तिवरदेव और एक चंद्रगुप्त। तो ये जब मरा तो इसका जो पुत्र था तिवरदेव, वो क्या हुआ, पांडु पांडुवंश का क्या बना, राजा बना। और पांडुवंश का साम्राज्य विस्तारक राजा था। ये क्या किया, ये अयोग्य था, लेकिन इसका बेटा क्या था, अच्छा था। इसने साम्राज्य का विस्तार किया, कालिंगा और कौशल प्रदेश को जीता और कौशलाधिपति की उपाधि धारण की थी। तो किस पांडुवंशी शासक ने कौशलाधिपति की उपाधि धारण की थी, तो क्या आ जाएगा उसका उत्तर, तिवरदेव ने। ये भी एक साम्राज्य विस्तारक था। और देखो, अगर सुशासन काल पूछा तो क्या था, इंद्रबल का है। अपकर्ष काल पूछेगा तो नंददेव का है। और अगर मान लीजिए इसमें पूछा कि उत्कर्ष काल, वहां पर अपकर्ष हो गया ना, अब उसको फिर उठाने का काम कौन कर रहा है, तो तिवरदेव। तो पांडुवंश का उत्कर्ष काल किसको कहा जाता है, तिवरदेव का। और राजीम, बालो, ताम्रपत्र प्राप्त हुए हैं। इससे जनहित कार्यों का भी उल्लेख मिलता है कि इसने अच्छे अच्छे काम किए होंगे तिवरदेव ने, इसका वर्णन मिलता है।
इसका पुत्र था नंददेव द्वितीय। इसने को, कौशल मंडलाधिपति की उपाधि धारण की थी। और अंड अंडभार ताम्रपत्र जो कि जांजगीर चांपा में है, इससे पता चलता है अपने को। और ये क्या था, एक निसंतान था। नंददेव द्वितीय क्या था, निसंतान था। अब ये निसंतान होने के कारण क्या हुआ, फिर यह शासन चला गया किसको, चंद्रगुप्त को। ये क्या था, तीवरदेव का भाई था। चंद्रगुप्त क्या है, तीवरदेव का भाई है। और जानकारी इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है, सिरपुर अभिलेख से बस इसके नाम का पता चलता है। इसके उत्तराधिकारी हुए हर्षगुप्त। तो चंद्रगुप्त की क्या बेटा हुआ हर्षगुप्त, और हर्षगुप्त के भी दो बेटे हुए थे, एक महाशिवगुप्त और एक रणकेसरी। रणकेसरी के बारे में भी ज़्यादा जानकारी नहीं मिलता है। लेकिन हर्षगुप्त क्या हुआ, जैसे ही राजा बना उसके बाद क्या हुआ, बहुत ही जल्दी वो बीमारी से के कारण क्या हो गया, मर गया था। तो इसके बाद इनकी जो पत्नी थी वसाटा देवी, इन्होंने क्या किया था, शासन को संभाला था। हर्षगुप्त के बाद उनकी बीबी वसाटा देवी क्या बनी, राजा बनी या रानी बनी बोल सकते हैं। ये जो वसाटा देवी थी ये मगध वंश की राजकुमारी थी। कहाँ की राजकुमारी थी ये, मगध वंश की राजकुमारी थी। और ये मगध शासक सूर्यवर्मा की पुत्री थी। वसाटा देवी मगध वर्मा, मगध शासक सूर्यवर्मा की पुत्री थी। और ये राजा हर्ष के बाद लक्ष्मण, राजा हर्ष की याद में क्या किया था इन्होंने, लक्ष्मण मंदिर बनाया था छः सौ ईस्वी में सिरपुर में। लक्ष्मण मंदिर का पूरा का पूरा मैं डिटेल बताया हूँ छत्तीसगढ़ के स्थापत्य कला में। आप लोग अगर नहीं दिखाओगे वो video को तो कृपया जाकर के देख लीजिएगा। साथ ही साथ ये क्या है, part 2 है ना छत्तीसगढ़ के राजवंश का। अगर आप लोगों ने पार्ट 1 नहीं देखा होगा, आज ही अपलोड किया हूँ उसको भी, तो उसको जा करके आप लोग देख लीजिएगा। का निर्माण प्रारंभ करवाया था। ये, ये जो लक्ष्मण मंदिर है इसका निर्माण इसने प्रारंभ करवाया था, लेकिन इसको कंप्लीट किसने किया था, महाशिवगुप्त बाल्यार्जुन ने किया था। देखिए क्या है, बाल्यार्जुन इनको उपाधि दिया गया है, महाशिवगुप्त इनका नाम है। इनको बाल्यार्जुन इसलिए कहते थे क्योंकि बचपन में क्या था ना, महाशिवगुप्त तीरंदाजी में बहुत ही श्रेष्ठ थे बचपन में, तो इनको क्या कर दिया गया, बाल्यार्जुन, कि बचपन में क्या है ये अर्जुन की तरह है, तो इसको इनका नाम दे दिया गया बाल्यार्जुन। इन्होंने लक्ष्मण मंदिर कार्य को पूर्ण कराया था, जिसका इनकी माता वसाटा ने क्या किया था, प्रारंभ करवाया था। सिक्कों पर ये परम महेश्वर की उपाधि धारण करते थे। सिक्कों पर क्या लिखवाते थे, परम महेश्वर। इन्हीं के काल में चीनी यात्री वेन शोंग छह सौ उनतालीस ईस्वी में क्या हुआ था, तो छत्तीसगढ़ की यात्रा किया और बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। तो छत्तीसगढ़ में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया गया किसके द्वारा, वेन शोंग के द्वारा छह सौ उनतालीस ईस्वी में। और देखो वेन शोंग की रचना है सी यू की। क्या है वेन शोंग की रचना, सी यू की, जिसमें 138 देशों के वर्णन मिलता है। उसी में हमारा इसने छत्तीसगढ़ को भी घुमा है। ये जो अपने बाल्यार्जुन जी थे, महाशिवगुप्त बाल्यार्जुन, ये भारतीय शासक हर्षवर्धन के समकालिक थे। तो बाल ये एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ का कौन सा शासक हर्षवर्धन का समकालीन था, तो कौन सा है वो, महाशिवगुप्त बाल्यार्जुन ही है। वेनसॉन्ग के कारण ही सिरपुर में अत्यधिक बौद्ध मंदिर है। क्या है बौद्ध मंदिर, अब उसने सिरपुर घूमा है ना, जो बौद्ध धर्म में बताया था छत्तीसगढ़ में बौद्ध धर्म के साक्ष्य, तो उसमें आप लोग को अगर video नहीं देखोगे तो देखना, इससे पूरा क्लियर हो जाएगा ये सब।
वेनसॉन्ग के कारण ही क्या है, सिरपुर में अत्यधिक बौद्ध मंदिर भी बने हैं। पांडुवंश जो था वो वैष्णव धर्म को मानता था। पांडुवंश किसको मान रहा है? वैष्णव धर्म को मान रहा है। किंतु बाद में क्या हुआ, महाशिवगुप्त ने शैव धर्म को अपना लिया था। किस धर्म को अपनाया था? शैव धर्म को अपनाया था। इन्होंने सिरपुर में 27 ताम्रपत्र लेख खुदवाए थे। जो महाशिवगुप्त बाल्यार्जुन है, इन्होंने सिरपुर में कितने ताम्रपत्र अभिलेख खुदवाए हैं? तो 27। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। छत्तीसगढ़, इनके शासनकाल को क्या कहते हैं? छत्तीसगढ़ को स्वर्ण काल कहा जाता है, याद रखना है। इनके शासनकाल को क्या कहा जाता है? छत्तीसगढ़ का स्वर्ण काल कहा जाता है, क्योंकि इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए हुए हैं। वेनसॉन्ग के सियुकी में छत्तीसगढ़ को कियाशलो कहा गया है। तो शिया वेनसॉन्ग की जो सियुकी है उसमें छत्तीसगढ़ को क्या नाम से पुकारा गया है? तो शिया कियाशलो। क्या नाम से पुकारा गया है? कियाशलो। जैसा कि मैं आप लोगों को बोला था, महाशिवगुप्त के बाद क्या है, अपने को ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है, ज़्यादा जानकारी का अभाव है, तो उनके बाद का हमको जानकारी नहीं मिलता है। क्लियर है? तो अब देखते हैं मैकल का पांडुवंश, या मैकल का पांडुवंश बोल दे या इसको इसको सोमवंश भी बोल सकते हैं। इनका शासनकाल चला था पाँचवीं से चौदहवीं शताब्दी तक। तो देखिए ये जो मैकल के पांडुवंशी हैं या सोमवंशी हैं, इनकी राजधानी क्या थी? तो अमरकंटक थी। और इनके संस्थापक कौन थे? तो शिवगुप्त थे, जो कि मैं आप लोगों को पहले ही बता दिया था। और इनका शासन क्षेत्र कहाँ था? तो अमरकंटक के आसपास था इनका शासन क्षेत्र। यह राजवंश पांडुवंश का ही भाग था, जिसने उदयन को शासन मानने से मना कर दिया था। ये आप लोग को स्टार्टिंग में बताया था। बाद में इन शासकों ने क्या किया, पांडुवंश के बाद, जैसे पांडुवंश जब खत्म हुए तो उसके बाद क्या हुआ, इन्होंने दक्षिण कौशल एवं उड़ीसा तक साम्राज्य का क्या किया, विस्तार किया था। इनके जो प्रमुख शासक थे उसमें शिवगुप्त आते हैं, जो कि इसके संस्थापक थे। इनके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं मिलती है। उसके बाद अगले शासक जिनके बारे में जानकारी मिलती है वो हैं जन्मेजय महा महाभव गुप्त। इनका अन्य नाम है धर्म कदर्प, धर्म कदर्प और स्वभाव तुंग। स्वभाव तुंग और धर्म कंदर्प, ये जन्मेजय महाभव गुप्त के अन्य नाम है। ये एक साम्राज्य विस्तारक थे। इसने कलिंगा, कौशल, उत्कल को जीता और त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी। मतलब किस सोमवंशी ने त्रिकलिंगाधिपति की उपाधि धारण की थी? तो वो कौन है? जन्मेजय महाभवगुप्त, या इनका ये दो नाम और है, धर्मकंदर्प और स्वभावगुप्त। क्लियर है? इनके अन्य नाम है परम भट्टारक, महाराजाधिराज, ये सब इनकी उपाधि थे। महाराजाधिराज, परम महेश्वर, सोमकुल तिलक, इन सब की उन्होंने उपाधि धारण की थी। इसके बाद के शासकों के बारे में अधिक जानकारी नहीं मिलती है। इसके बाद के शासकों का जो क्रम है वो आपको बता देता हूँ मैं, जो नाम बस पता चलता है।
वो जो है अगले हैं महाशिव हैं, महाभवगुप्त द्वितीय है, धर्मस्थ जी हैं, नहुष है, उद्योग केसरी। ये जो सोम वंश के या मैकल के पांडु वंश के अंतिम शासक वंश हैं, उद्योग केसरी हैं। क्या हुआ था, इस वंश को छत्तीसगढ़ के कलचुरी या लहरी शाखा ने परास्त कर समाप्त कर दिया था। जब ये सब कलचुरी वंश पढ़ाऊंगा तो ये लहरी शाखा और शाखा आप लोगों को पूरा क्लियर हो जाएगा। तो मैकल के सोमवंशी या मैकल के पांडुवंशियों का जो अंतिम शासक था वो कौन सा था, उद्योग केसरी, इसको याद रखना है। जो पांडुवंश है उनके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बचे हुए हैं। देखिए फायांग जो था, जो अपने को मैं क्या बताया था, एक चीनी यात्री वेनसोंग आया था, वैसे एक फायांग भी आया था, उसकी रचना थी फुकोकी, ठीक है। सियुकी उनका था वेनसांग का, और फुकोकी किसका है, तो फायान का है। महाशिवगुप्त के उत्तराधिकारियों के संबंध में जानकारी का अभाव है, पहले बताया हूँ। इसके बाद पांडुवंश का पतन प्रारंभ होता है महाशिवगुप्त के बाद का। और क्या हुआ, संभवतः चालुक्य शासक पुलकेशियन द्वितीय ने पांडुवंश को समाप्त कर दिया गया होगा, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है ना, कंफर्म नहीं है, किसी भी अभिलेख से ऐसा पता नहीं चला है कि पुलकेशियन द्वितीय ने ही पांडुवंश को समाप्त किया होगा। या तो फिर ऐसा भी मान सकते हैं कि विलासतुंग जो थे 700 से 740 ईस्वी में, इन्होंने भी आक्रमण करके पांडुवंश को ख़त्म किया गया होगा, ऐसा मान सकते हैं। बात करें अगर हम लोग महाशिवगुप्त बाल्यार्जुन के जो समकालीन कौन कौन थे, तो हर्षवर्धन थे, पुलकेशियन द्वितीय था जो चालुक्य वंश का था, नरसिंहवर्मन प्रथम था जो कि पल्लव वंश का था। दोस्तों मैं ज़्यादा से ज़्यादा video अपलोड करने की कोशिश कर रहा हूँ। आज का ये मेरा दूसरा video भी है और छत्तीसगढ़ के राजवंश को मैं बहुत जल्दी ख़त्म करूँगा। ये छत्तीसगढ़ के राजवंश का दूसरा पार्ट है। आप लोग देख रहे हो कि पूरा का पूरा डिटेल में बता रहा हूँ मैं, पूरा डिटेल है दोस्तों। पीएससी में इससे एक भी बाहर का क्वेश्चन ना छूटे, मैं पूरा का पूरा आप लोग को बताने की कोशिश कर रहा हूँ, एक भी क्वेश्चन बाहर से ना आए करके। दोस्तों अगर आप लोगों ने ये पूरा video देखा, सबसे पहले तो मैं आप लोग को इसके लिए thank you बोलना चाहता हूँ। अगर आप लोगों ने जो भी video देख रहे हैं और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है bhupendra mishra को, तो नीचे में रेड कलर का ये बटन दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे क्या होगा, जैसे ही मैं कोई आप लोग को video डालूंगा उसका तुरंत का तुरंत आप लोगों को नोटिफिकेशन पता चल जाएगा। video अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, और video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।